Brought to you by American Pistachios.
नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop Show. आमतौर पर हम इस शो में एक या दो बड़ी खबरों की टोह लेते हैं, लेकिन पिछले 24 घंटों में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि चार ऐसी खबरें आई जो सीधे तौर पर आपसे जुड़ी हैं, आपके भविष्य, आपके हित से। संसद, Supreme Court और केंद्रीय एजेंसियां, तीनों मोर्चों से जो खबरें आई आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम चलते हैं Supreme Court, जहां दो जजों की बेंच ने भीमा कोरेगांव मामले में अहम फैसला दिया है, दो आरोपियों को जमानत दे दी है। Supreme Court ने आज भीमा कोरेगांव मामले में दो आरोपियों को जमानत दे दी। कौन कौन? Trade union activist Vernon Gonsalves और कार्टूनिस्ट Arun Ferreira. अक्टूबर 2018 में दोनों को गिरफ्तार किया गया था और उन पर गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम माने UAPA के तहत आरोप लगा दिए गए थे। जरूरी है कि एक बार आपको केस रिवाइज करवा दिया जाए, क्योंकि हम भूल जाया करते हैं अक्सर। पुणे से 19 किलोमीटर दूर शिरूर तालुका से एक नदी निकलती है, भीमा। इस नदी के किनारे कोरेगांव नाम का एक छोटा सा कस्बा बसा हुआ है। 1818 की पहली तारीख को यह कस्बा जंग का मैदान बना हुआ था। पेशवा और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच ऐतिहासिक जंग हुई थी और जंग में महार रेजिमेंट अंग्रेजों के पाले से लड़ी थी। उनकी तरफ से दलित आंदोलन के लोग इस लड़ाई को ब्राह्मण पेशवा के खिलाफ दलितों की निर्णायक जंग की तरह पेश करते हैं। इस दिन को महारों के विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। वहीं कुछ मराठा संगठन इस लड़ाई में मराठा सेना की जीत के दावे करते हैं। जंग के नतीजों पर बहस के बावजूद यह कस्बा आज महाराष्ट्र के दलितों के लिए किसी तीर्थ से कम नहीं है। हर साल 1 जनवरी को बड़ी संख्या में दलित समुदाय के लोग यहाँ इकट्ठा होते हैं और महार योद्धाओं को श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। आप यहाँ से कीवर्ड पकड़ लीजिए, भीमा कोरेगांव। नदी का नाम भीमा, कस्बे का नाम कोरेगांव। अब चलिए 200 साल आगे, 31 दिसंबर 2017 भीमा कोरेगांव लड़ाई की 200वीं वर्षगांठ की पूर्व संध्या थी। पुणे के शनिवार वाड़ा में एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया ओल्ड सिटी में, एल्गार परिषद नाम से। पैंतीस हजार लोगों समेत देश के कई नामी बुद्धिजीवियों ने इस इवेंट में हिस्सा लिया। कार्यक्रम खत्म होने के बाद 1 जनवरी 2018 को भीमा कोरेगांव में हिंसा भड़क गई। एक व्यक्ति की मौत भी हुई और कई लोग घायल हुए। पुणे पुलिस ने आरोप लगाया कि एल्गार परिषद कार्यक्रम में भड़काऊ भाषण दिए गए थे, जिसकी वजह से भीमा कोरेगांव युद्ध स्मारक के पास हिंसा हो गई। साथ ही पुलिस ने यह भी दावा किया कि इस सम्मेलन को माओवादियों का समर्थन प्राप्त था और यहाँ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हत्या की प्लानिंग की जा रही थी। बात चौंकाने वाली थी। इसके बाद आने वाले महीनों में पुलिस ने एक एक कर दर्जन भर से ज़्यादा कार्यकर्ताओं, शिक्षाविदों और वकीलों को इसमें आरोपी बनाया। गिरफ्तारियां हुई और गिरफ्तार होने वालों की लिस्ट पर आप गौर कीजिए। पहला नाम नागपुर यूनिवर्सिटी में अंग्रेजी विभाग की प्रमुख रही शोमा सेन। दूसरा नाम वकील Arun Ferreira का था और सुधा भारद्वाज का। तीसरा लेखक वरवरा राव, कवि भी हैं। चौथे आदिवासी अधिकारों के कार्यकर्ता स्टैन स्वामी।
पांचवा नाम कार्यकर्ता Vernon Gonsalves, छठे कैदियों के हक के लिए काम करने वाले रोना विल्सन, सातवें नागपुर से वकील और यूएपीए विशेषज्ञ सुरेंद्र गाडलिंग, इन्हीं पे यूएपीए लग गया। आठवें दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हेनी बाबू। अगला नंबर था लेखक और मुंबई के दलित कार्यकर्ता सुधीर धावले का। और इनके बाद स्कॉलर, लेखक, प्रोफेसर और नागरिक अधिकार कार्यकर्ता आनंद तेलतुंबड़े। इनके बाद विस्थापितों के लिए काम करने वाले गढ़चिरौली के युवा कार्यकर्ता महेश राउत और कबीर कला मंच के कलाकार सागर गोरखे, रमेश गायचोर और ज्योति जगताप। पुलिस ने दक्षिणपंथी नेता संभाजी भिड़े और कट्टर दक्षिणपंथी ग्रुप शिव प्रताप भूमि मुक्ति आंदोलन के संस्थापक मिलिंद एकबोटे के खिलाफ भी एफआईआर दर्ज की थी, मगर वो धरे नहीं गए। पुलिस ने कहा सबूत पर्याप्त नहीं है। करीब दो सालों तक पुणे पुलिस ने इस केस की जांच की। फिलहाल केस एनआईए के अंडर है। एनआईए ने अपनी दस हजार पेज की चार्जशीट में दावा किया कि हिंसा एक सोची समझी साजिश का हिस्सा थी। फादर स्टैन स्वामी ने मोदी सरकार को घेरने के लिए दलित और मुस्लिम फोर्सेस को जुटाने की साजिश रची थी। इस बीच स्टैन स्वामी की तबीयत बिगड़ी। मेडिकल आधार पर उन्होंने जमानत अर्जी डाली। बारहा ये अर्जी खारिज हुई और जिस दिन उनकी जमानत याचिका पर सुनवाई होनी थी उनका देहांत हो गया। एनआईए को केस केंद्र सरकार ने सौंपा था। इससे पहले देवेंद्र फडणवीस के नेतृत्व वाली भाजपा शिवसेना सरकार ने घटनाओं के सटीक अनुक्रम पता लगाने के लिए एक आयोग का गठन किया था, कोरेगांव भीमा जांच आयोग, और उन्होंने अभी तक अपनी जांच पूरी नहीं की है। और कई डिजिटल फोरेंसिक विशेषज्ञों ने इस केस में इकट्ठा किए गए सबूतों पर सवाल उठाए हैं। इस बीच Supreme Court ने क्या किया? पहले तो Supreme Court ने गिरफ्तारियों में हस्तक्षेप करने से इनकार किया। इसके अलावा आनंद तेलतुंबड़े के खिलाफ एफआईआर रद्द करने से भी इनकार किया। बाद में इसी मामले में आला अदालत ने 10 अगस्त 2022 को वरवरा राव को मेडिकल ग्राउंड्स पर जमानत दी। नवंबर 2022 में गौतम नवलखा को तलोजा सेंट्रल जे, जेल से रिहा कर दिया गया और हाउस अरेस्ट में रखा गया। और आज Supreme Court ने Vernon Gonsalves और Arun Ferreira को भी जमानत दे दी। कोर्ट ने क्या कहा वो भी जान लीजिए आप। जस्टिस अनिरुद्ध बोस और जस्टिस सुधांशु धुलिया की बेंच ने उन्हें जमानत देते हुए कहा कि भले ही उनके खिलाफ गंभीर आरोप हैं, लेकिन केवल यही जमानत से इनकार करने का एकमात्र आधार नहीं हो सकता। वो पिछले पाँच सालों से जेल में हैं। हमने इस स्तर पर उनके खिलाफ उपलब्ध चीज़ों को देखा है। अभी तक के मिले सबूत अंतिम फैसले तक अपीलकर्ताओं को हिरासत में रखने के लिए उचित नहीं है। एक बात पर आप गौर कीजिए, भीमा कोरेगांव मामले में अब तक सुनवाई शुरू नहीं हुई है। क्यों? क्योंकि UAPA के तहत ये जायज़ है। अब चलते हैं वहां जहां से देश चलता है, संसद। मानसून सत्र की आज सातवीं बैठक थी। इन सात दिनों में दोनों सदन कितने घंटे चले, इसके जवाब के लिए आपको घंटे गिनने की ज़रूरत नहीं है। आप मिनट्स गिन के काम चला सकते हैं, क्योंकि ऊपरी सदन हो या चुने हुए प्रतिनिधियों की लोकसभा, बदस्तूर सत्र शुरू होते ही हंगामा और हंगामे के बीच सत्र अगले दिन तक के लिए स्थगित हो ही जाता है। वैसे सरकार बीच बीच में अपना काम निपटा भी रही है। लोकसभा में सत्र में 10 से ज़्यादा बिल पेश हुए हैं और पाँच बिल पास भी हो गए। जो बिल पास हुए हैं वो पिछले सत्रों में टेबल किए गए थे। राज्यसभा में सिनेमेटोग्राफ बिल पेश हुआ और पास भी हुआ। इसके साथ ही दो और बिल ऊपरी सदन में पास हुए। नहीं हुआ तो सिर्फ वो जिसके लिए संसद जानी जाती है, चर्चा। बीते कुछ सालों से ये एक ट्रेंड बन गया है कि संसद में हल्ला हंगामा, आरोप प्रत्यारोप तो खूब होता रहता है, लेकिन चर्चा नहीं होती। ट्रेजरी बेंच और विपक्ष के बीच रस्साकशी का रिजल्ट ये निकलता है कि सरकार सदन में चर्चा कराती ही नहीं, बिल पेश हो जाता है और हंगामे के बीच पास भी हो जाता है। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि संसद चलाने की जिम्मेदारी सरकार की होती है, न कि विपक्ष की, लेकिन उनको भी कोऑपरेट करना चाहिए। हंगामा हो रहा है तो इसका कतई मतलब यह नहीं कि सदन में चर्चा नहीं होगी। अब तक सातों दिन मणिपुर हिंसा के भेंट चढ़े हैं, हंगामे के भेंट चढ़े हैं, हिंसा पर तो कहां बात हुई है। विपक्ष पहले दिन से ही मणिपुर पर चर्चा की मांग कर रहा है और प्रधानमंत्री के जवाब पर अड़ा हुआ है। सरकार ने छोटी चर्चा करके निकलने की कोशिश की है, लेकिन मामला बन नहीं रहा है। 26 जुलाई को कांग्रेस और केसीआर की पार्टी भारत राष्ट्र समिति ने मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश कर दिया। जाहिर है सरकार के पास नंबर तो पर्याप्त से ज़्यादा ही है, यानी विपक्ष ने अविश्वास प्रस्ताव इसलिए पेश किया ताकि संसद में चर्चा हो सके और चर्चा में प्रधानमंत्री मोदी भी शामिल हों। अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा की तारीख अब तक तय नहीं हुई है, लेकिन आज शाम होते होते खबर आई है कि सोमवार को यह तय हो सकती है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन पर चर्चा कब होगी। इस संसद से एक और खबर आई है। दिल्ली के ट्रांसफर पोस्टिंग से जुड़े बिल पर जेडीयू ने अपने सभी सांसदों के लिए विप जारी की है। जेडीयू ने विप में कहा है कि सभी सांसद इस बिल पर वोटिंग के दौरान सदन में मौजूद रहें और पार्टी लाइन का ही पालन करें। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि विप राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश के लिए भी लागू होगी, क्योंकि वो जेडीयू से सांसद हैं। अब आप पूछ सकते हैं कि उपसभापति पे विप कैसे आप इशू कर सकते हैं। समझने वाली बात है। दरअसल हरिवंश जब राज्यसभा के उपसभापति बने तब जेडीयू और बीजेपी होते थे साथ-साथ, लेकिन अब दोनों पार्टियां राजनीतिक प्रतिद्वंद्वी हो गई हैं और हरिवंश चेयर पे ही हैं। सियासी धुरियां बदलने के बाद हरिवंश का रुख वैसा नहीं है जैसा उनकी पार्टी का है। जदयू और भारतीय जनता पार्टी के अलग होने का नतीजा क्या हुआ? हल्की फुल्की ऑकवर्डनेस। हरिवंश नई संसद के उद्घाटन में शामिल हुए, लेकिन उनकी पार्टी जदयू इस प्रोग्राम में शामिल नहीं हुई। हरिवंश के इस कदम पर उनकी पार्टी के लोगों ने कुछ नाराजगी भी जता दी, लेकिन इस बार नीतीश की पार्टी ने बाकायदा विप जारी कर उपसभापति को फंसा दिया है। अब नियम कानून क्या है पहले ये समझ लीजिए। दरअसल चेयर पर कोई विप लागू नहीं होती, नहीं हो सकती, लेकिन हरिवंश राज्यसभा के उपसभापति हैं। अगर वो चेयर पर हैं तो उन पर विप लागू नहीं होगी, लेकिन अगर सभापति जगदीप धनखड़ सदन में होंगे तो हरिवंश एक सांसद हो जाते हैं। ऐसे में विप उन पर लागू होने लगेगी और वो चेयर पर तभी होते हैं जब सभापति जगदीप धनखड़ नहीं होते। यानी विप से बचने का रास्ता यही है कि हरिवंश ही चेयर पर हों। यहाँ गौर करने वाली बात एक और है, महत्वपूर्ण मौकों पर ऐसा कम ही होता है कि चेयरमैन जगदीप धनखड़ सदन में ना हो।
संसद कवर करने वाले पत्रकार तो यहाँ तक कहते हैं कि धनखड़ सेकेंड हाफ में भी चेयर पर होते हैं, जबकि पहला अमूमन ऐसा नहीं होता था। यहाँ एक बात और कि दिल्ली का बिल सरकार के लिए नाक का सवाल बन गया है और नया विपक्षी मोर्चा I N D I A India, इसके बनने के बाद विपक्ष के लिए भी ये पहली परीक्षा की तरह है। तो सरकार भी शायद कोई रिस्क नहीं लेना चाहेगी कि दिल्ली के ट्रांसफर पोस्टिंग बिल पर जब वोटिंग हो रही हो तो विपक्षी पार्टी का कोई सांसद चेयर पर रहे। संसद की चर्चा और हंगामा हमने आपको बता दिया। इस बार का सत्र मणिपुर से आए वीडियो की वजह से हंगामे से पटा रहा, तो मणिपुर में क्या चल रहा है उस पर भी बात कर लेते हैं। पता नहीं हमारे माननीय करेंगे या नहीं, लेकिन हमको तो करना ही है। 26 जुलाई को मणिपुर सरकार ने सिफारिश की कि केस सीबीआई को ट्रांसफर कर दिया जाए। इसके ठीक एक दिन बाद गृह मंत्रालय ने भी सीबीआई को जांच सौंपने की बात कर दी। इंडिया टुडे ने सूत्रों के हवाले से जानकारी दी है कि जिस फोन से महिलाओं के उत्पीड़न का वीडियो बनाया गया उसे अधिकारियों ने बरामद कर लिया है। सूत्रों के हवाले से यह भी छपा है कि सरकार इस मामले की सुनवाई राज्य से बाहर मोस्ट प्रोबेबली असम के किसी अदालत में कराने की मांग करेगी। इसके लिए सुप्रीम कोर्ट से 28 जुलाई के रोज अनुमति ली जानी थी, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हो नहीं पाई। मणिपुर से जुड़ी दो अपडेट्स और हैं आपके लिए। राष्ट्रीय महिला आयोग की एक टीम मणिपुर गई थी, साथ में आयोग की अध्यक्षा रेखा शर्मा भी खुद गई थी। आज उन्होंने जानकारी दी कि आयोग अपनी रिपोर्ट दो दिन में सरकार को सौंप देगा। इसके अलावा खबर है कि विपक्षी गठबंधन इंडिया के सांसद 29 जुलाई यानी आने वाले कल मणिपुर का दौरा करने वाले हैं। समाचार एजेंसी पीटीआई के मुताबिक सांसदों का ये दो दिन का दौरा होगा। ये तो वहां से आए अपडेट्स हो गए, लेकिन हम आपको अपनी टीम का ऑब्जर्वेशन भी बताना चाहते हैं। वीडियो के सामने आने के बाद हमारी टीम से सिद्धांत, दिव्यांशी और मनोज मणिपुर गए थे। इस बार उन्होंने क्या कुछ देखा, सुना, समझा, आप सुनिए।
दोनों समुदायों की महिलाओं से हमने बात की, चाहे वो कुकी समुदाय की महिलाएं हों, चाहे वो मैतेई समुदाय की महिलाएं हों, लेकिन एक, एक स्टार्क डिफरेंस हमें देखने को मिला। वो ये है कि जब आप कुकी महिलाओं के पास जाते हैं और आप उनसे पूछते हैं कि उनके साथ क्या गुजरा है, कैसी चीज़ें हैं, या उनकी जो बहनें हैं, सिस्टर्स, दैट्स हाउ जैसे वो मेंशन करती हैं, तो वो बहुत खुलकर अपनी बात बता रही थी। हम कई सर्वाइवर्स से भी मिले, अ, बहुत डरावना था वो सब सुनना, वो बहुत पेनफुल था उनके लिए बताना भी, सुनना भी। मतलब आप, आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं कि किस किस तरह की, अ, बर्बरता हुई है महिलाओं के साथ, पर वो अपनी कहानी सुना रही थी। और ये, ये एक बहुत, मैं कह सकती हूँ कि as a woman this is such a courageous act. दूसरी तरफ अगर हम मैतेई समुदाय की महिलाओं से मिलते हैं, बात करते हैं, तो एक, एक रिजिडनेस आप फील करते हो कि वो अभी शायद सेफ स्पेस का इंतज़ार है, या, या मैं उसका कोई रीज़न, एप्ट रीज़न नहीं बता सकती, लेकिन वो रिजिडनेस हमें उनकी बातों में फील हुई। उनका कहना था कि, अ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक समुदाय की महिलाओं के साथ ऐसा हुआ है, हमारे, हमारे समुदाय की महिलाओं के साथ भी बर्बरता हुई है और हमारे पास कोई एविडेंस नहीं है, कोई प्रूफ नहीं है, लेकिन, अ, इसका मतलब ये नहीं माना जाना चाहिए कि इधर चीज़ें ख़राब नहीं हैं। फिर बात आती है जब ये वीडियो वायरल हुई, पीएम मोदी का इस पर बयान सामने आया, तो मैतेई महिलाओं में ये गुस्सा है कि क्यों सिर्फ एक घटना पर बोला गया, इतने दिन से वायलेंस हो रही थी, इतनी चीज़ें हो रही थी, और तब क्यों चुप्पी बरकरार रखी गई। इस तरह के उनके सवाल हैं, इस तरह की उनकी बातें हैं, वो ये सब कह रही हैं। और तीसरी चीज़, सीएम बीरेन सिंह के खिलाफ भी अगर हम कुकी महिलाओं की स्पेशली यहाँ पर बात करें, उनके काफ़ी गुस्सा है। ये कह रहे हैं कि कोई हमारी सुध नहीं ले रहा है, सीएम बीरेन सिंह स्पेशली कुछ नहीं कर रहे हैं, उनका मानना ये सब ये सब आप चीज़ें हमारी रिपोर्ट्स में भी देख सकते हैं। हमारी कई रिपोर्ट्स पब्लिश हो चुकी हैं, कई रिपोर्ट्स आ भी रही हैं। और एक ख़ास बात जिस पर शायद बहुत ज़्यादा बात नहीं हो रही, वो है इस पूरी चीज़ का, इस पूरे घटनाक्रम का, ये जो वायलेंस इतने दिनों से हो रही है, क्या साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट हो रहा है, लोगों की ज़िंदगियां बदल गई हैं। आप न, ना सिर्फ यहाँ मैं मैं पर्टिकुलरली महिलाओं की बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन ओवरऑल आप देखें तो एक एक होपलेस फ्यूचर होता है, एक ब्लीक फ्यूचर होता है, आपको आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, तो उस स्थिति में कैसे रहा जाए, उस उस स्थिति में क्या किया जाए, आप क्या करें, तो एक बहुत बड़ा सवाल है और हम उम्मीद करते हैं कि अथॉरिटीज़ इस पर ध्यान दें।
अब अंत में बात केंद्र सरकार की उस एजेंसी के सर्वे सर्वा की जिसकी चर्चा महंगाई से भी ज्यादा होती है, ईडी। संजय मिश्रा 15 सितंबर तक प्रवर्तन निदेशालय के डायरेक्टर बने रहेंगे। बीते हुए कल यानी 27 जुलाई को Supreme Court ने मिश्रा का कार्यकाल बढ़ाने के लिए मंजूरी दे दी। हालांकि कोर्ट ने यह साफ शब्दों में कहा है कि ईडी के निदेशक के कार्यकाल में आगे कोई विस्तार नहीं दिया जाएगा। दरअसल Supreme Court ने इस साल 11 जुलाई के रोज प्रवर्तन निदेशालय ईडी के डायरेक्टर संजय कुमार मिश्रा को लगातार मिले कार्यकाल विस्तार को अवैध करार दिया था। कोर्ट ने कहा था कि मिश्रा का कार्यकाल विस्तार Supreme Court के 2021 के फैसले का उल्लंघन है। Justice B R Gavai, justice Vikram Nath और जस्टिस संजय करोल की बेंच इस मामले की सुनवाई कर रही थी। हालांकि बेंच ने कहा कि संजय मिश्रा 31 जुलाई 2023 तक अपने पद पर बने रह सकते हैं और साथ ही कोर्ट ने मोदी सरकार को राहत देते हुए कार्यकाल विस्तार के लिए सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक्ट में किए गए बदलावों को सही भी ठहरा दिया था। संजय मिश्रा नवंबर 2018 में ईडी चीफ बने थे। इसके बाद उन्हें तीन बार एक्सटेंशन दिया गया, जबकि Supreme Court ने पहले एक्सटेंशन के बाद ही कह दिया था कि और एक्सटेंशन नहीं देना है। संजय मिश्रा का पहला कार्यकाल नवंबर 2020 में खत्म होने वाला था, लेकिन सरकार ने संजय मिश्रा के कार्यकाल को एक साल के लिए बढ़ा दिया। केंद्र ने 13 नवंबर 2020 को एक आदेश जारी किया। इसमें बताया गया कि राष्ट्रपति ने 2018 के आदेश में बदलाव को मंजूरी दे दी है, जिससे दो साल का कार्यकाल तीन साल का हो गया है। सरकार के इस फैसले को एनजीओ कॉमन कॉज ने Supreme Court में चुनौती दी। सितंबर 2021 में Supreme Court ने इस मामले में फैसला सुनाया। इसमें संजय मिश्रा को पहले मिले एक्सटेंशन को बरकरार रखा गया, लेकिन कोर्ट ने साफ-साफ कहा कि मिश्रा को अब इस पद पर और एक्सटेंशन नहीं देना है। तब कोर्ट ने यह भी कहा था कि एक्सटेंशन बेहद कम समय के लिए अपवाद स्वरूप या इमरजेंसी की स्थिति में ही दिया जा सकता है। कोर्ट के फैसले के बावजूद सरकार ने संजय मिश्रा को दो और एक्सटेंशन दिए, क्योंकि Supreme Court का आदेश अपने आप में कानून है।
तो सरकार उसके ऊपर एक और कानून लेके आई, कानून काटने के लिए कानून। नवंबर 2021 में केंद्र सरकार सेंट्रल विजिलेंस कमीशन एक्ट में बदलाव के लिए एक अध्यादेश ले आई। 2021 के शीत सत्र में दो कानूनों में बदलाव हुए थे। पहला, दिल्ली स्पेशल पुलिस स्थापना संशोधन एक्ट 2021 और दूसरा, केंद्रीय सतर्कता आयोग संशोधन एक्ट 2021। पहला कानून सीबीआई के डायरेक्टर से जुड़ा हुआ है और दूसरा कानून ईडी के डायरेक्टर से। इन दोनों बिल्स के पास होने के बाद सरकार को यह अधिकार मिल गया कि वो सीबीआई और ईडी के निदेशकों के कार्यकाल को एक बार में एक साल के लिए बढ़ा सकती है, जब तक पद पर बैठे व्यक्ति के कार्यकाल की अवधि पांच साल न हो जाए। इसके पहले तक इन दोनों पदों पर कार्यकाल की सीमा दो साल थी। इस तरह Supreme Court के मना करने के बावजूद मिश्रा को एक्सटेंशन देने का कानूनी रास्ता खुल गया, लेकिन 11 जुलाई को Supreme Court के फैसले के बाद संजय मिश्रा का कार्यकाल छोटा हो गया। हमने आपको पहले ही बताया कि Supreme Court ने संजय मिश्रा के टेन्योर को 31 जुलाई तक सीमित किया था, तो सरकार ने Supreme Court के फैसले पर ही Supreme Court में याचिका लगा दी। केंद्र ने गुजारिश की कि संजय मिश्रा को 15 अक्टूबर तक ईडी का निदेशक बनाए रखा जाए। सरकार ने दलील दी कि मिश्रा का कार्यकाल बढ़ाना देश के हित में होगा, क्योंकि financial action task force FATF की समीक्षा में मौजूदा निदेशक के नहीं रहने से बुरा प्रभाव पड़ सकता है। इस पर Supreme Court ने 27 जुलाई को फैसला सुना दिया। कोर्ट ने संजय मिश्रा के कार्यकाल को बढ़ाया तो, लेकिन उतना नहीं जितना सरकार ने मांगा था। सरकार ने 15 अक्टूबर तक का समय मांगा था, लेकिन कोर्ट ने मिश्रा को 15 सितंबर तक ईडी के निदेशक बने रहने की मंजूरी दी है। तो ये है देश का हाल जैसा हमने आपको बताया। एक केस है जिसमें पाँच साल से कुछ भी नहीं हो पा रहा है, मामला कोर्ट तक नहीं पहुंचा है और बेल के लिए जाना पड़ रहा है Supreme Court. एक ऐसा मामला है जो बार बार Supreme Court जा रहा है क्योंकि सरकार चाहती है कि एक अधिकारी अपने पद पे बना रहे। एक मामला ऐसा है जिस पे संसद में चर्चा होनी चाहिए, दोनों पार्टीज राजी भी हैं, लेकिन चर्चा हो नहीं पा रही है। और जिस सूबे के नाम पर यह स्टॉल बना हुआ है उस सूबे में क्या हो रहा है वो भी आपने सुना। इस तरह से आप अपने वीकेंड की शुरुआत कीजिए, सोचिएगा कि आपके देश में क्या चल रहा है। हम आपसे विदा लेते हैं वीकेंड के लिए। अब आपसे सोमवार को मुलाकात होगी, तब तक अपना ध्यान रखिए और देखते रहिए The Lallantop.
Parts of India, including the capital New Delhi, are seeing extensive flooding from heavy rain.
Floods in northern India are threatening lives and livelihoods.
About 100 people have died after record monsoon rains in India this week.
अल्लाह आपकी एक दुआ कबूल करेगा, क्या दुआ मांगोगे?
अल्लाह करे पाणी थे।
एक सुख दो मुझे।
महिलाओं को सुबह से शाम तक और कुछ चिंता हो ना हो, लेकिन पानी की सबसे पहले चिंता है कि घर में पानी लाना है।
ॾींहुं चार गेड़ा, पांच गेड़ा, छह गेड़ा करे जाऊँ।
अस्सी साल की माँ नेव साल की है, ये मटका भर चल रही है।
खारो पाणी घी भी गोदा पीए।
नीचे फ्रैकिंग हो रही है, बड़े हाई लेवल के केमिकल्स डालते हैं।
दांत एकदम ब्राउन हुए हैं लोगों को उस पानी की वजह से।
कमाने वाला एक और पानी पीने वाले दस।
ये तो मजबूरी में काम कर रहे हैं हम।
और पानी आसपास में नजदीक में कहीं नहीं।
पढ़ना चाहती थी?
पढ़ना बहुत चाहती थी।
स्कूल छोड़ दी पानी से।
ये सब जो बाहर उठाने से तो उसका बच्चा गिर गया।
इसके बाप ने इसको सिखाया क्या है? क्या पानी नहीं ला सकता?
सूखा लागे ताल तलाया। ओ जन घर के सो आनंद हो।